नमस्कार, सभी राज्यों में लागू होगी OPS या यूपीएस। OPS और यूपीएस इन दोनों को लेकर all India railway men's federation के महासचिव और राष्ट्रीय परिषद के सचिव शिव गोपाल मिश्र ने एक बयान दिया है। क्या है पूरा बयान OPS लागू करने या ना करने को लेकर इस वीडियो में चर्चा करते हैं। तो शिव गोपाल मिश्र की मुख्य बातों में सभी राज्यों में एकीकृत पेंशन योजना लागू करनी होगी, क्योंकि यह योजना देश भर के कर्मचारियों के हितों में है। केंद्र और राज्य सरकार को यह योजना पुरानी पेंशन योजना और नई पेंशन योजना के विकल्प के रूप में लागू करनी चाहिए। अब ये लागू होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। वहीं आगे बताया कि यूपीएस के तहत कर्मचारी और पेंशनर्स को एक निश्चित पेंशन सुनिश्चित की गई है, जो कि nps की अस्थिरता को समाप्त करती है। बाकी OPS, nps और यूपीएस में क्या-क्या बेनिफिट मिलते हैं, तो OPS में कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति के बाद में आधी तनख्वाह पेंशन के रूप में सरकार पूरी राशि देती थी, इसका मतलब थी, लेकिन इस पर भारी वित्तीय बोझ होता था। nps में शेयर बाजार पर आधारित होने के कारण असुरक्षित मानी जाती थी। सेवानिवृत्ति के बाद में पेंशन की कंफर्मेशन नहीं होती थी, टैक्स और महंगाई राहत का प्रावधान नहीं था। वहीं यूपीएस में 10 साल की सेवा अवधि पर कर्मचारी को मिनिमम दस हजार रुपए की पेंशन दी जाएगी। 12 महीने का औसत निकाला जाएगा जो बेसिक होगा उसका, और 50% पेंशन के रूप में मिलेगा। हर 6 महीने पर महंगाई राहत मीन्स डीआर मिला करेगा। इसके अलावा अन्य अपडेट्स के लिए आप हमें सब्सक्राइब कीजिएगा। आपकी nps, OPS और यूपीएस को लेकर क्या राय है कमेंट सेक्शन में लिखिएगा।